नमस्ते मेरे दर्शकों, आपका स्वागत है मेरे चैनल Durga Tarot में और मैं हूँ आपकी टैरो रीडर वैशाली शर्मा। और जैसा कि आपको पता है कि हमारा जो चैनल है वो कुछ पर्सनल सर्विसेज प्रोवाइड करता है, जिसमें पहले है हमारी Personal Tarot Reading, फिर आते हैं हमारी हवन सर्विसेज, फिर आते हैं हमारे माला जाप। और जो हमारे कुछ स्पेशल त्यौहार होते हैं, जो बड़े-बड़े बहुत ख़ास त्यौहार हैं, है ना, वो और जो स्पेशल तिथि हैं उन दिनों स्पेशल हवन पूजन कराया जाता है। तो ये सब आप अपने नाम की पर्सनल बुकिंग करा सकते हैं। और ये जो हवन होते हैं ये आपको देते हैं पॉजिटिविटी और आपको Protection देते हैं, रक्षा कवच बनाते हैं, आपको Positive Energy देते हैं। और अगर आपको ऐसा लगता है कि आप अपनी लाइफ में कहीं अटक गए हैं या चीज़ें आपको समझ नहीं आ रही है या बनते बनते काम रुक जाते हैं, कोई ब्लॉकेज है, तो उन सब चीज़ों से आपको बचाने के लिए ये हवन कराए जाते हैं। और भी कई फ़ायदे हैं इसके कि आपको चिंता नहीं होती है और कोई ऐसे नेगेटिव जो थॉट हैं और विचार हैं, जैसे हमेशा कुछ गलत होने का डर सताए रहना, घबराहट होना, है ना, इस टाइप की एनर्जी से निकाल के आपको एक पीसफुल और शांत दिमाग देता है ताकि आप अपना जो लाइफ के निर्णय हैं वो सही से ले सकें। और जो हमारे सिक्स सितंबर से लेके सेवनटीन सितंबर तक, छः सितंबर से सत्रह सितंबर तक चल रहे हैं, गणपति स्थापना है, ठीक है, गणेश जी के पूरे दिन चलेंगे, गणपति के दिन चलेंगे पूरे ग्यारह दिन। तो इसमें गणेश जी के विघ्नहर्ता वाले जो स्पेशल Hawans है वो ऑफर्स पर चल रहे हैं और ये गणेश जी के हवन मेजर माइनर कैटेगरी में मिलेंगे आपको, तो जो भी आपके लिए सूटेबल हो आप ले सकते हैं। और जैसा कि आपको पता है कि ये हवन गणेश जी के नाम पर हैं, गणेश जी के दिनों में हैं, तो ये बहुत पावरफुल हैं आपके विघ्न, दलिद्री, दुख, शोक हरने के लिए और आपको समृद्धि देने के लिए, खुशियाँ देने के लिए, ठीक है। तो आप संपर्क कर सकते हैं। तो हम आते हैं आज की टैरो रीडिंग पर। तो आज की रीडिंग है कि महादेव का आपके लिए क्या संदेश है। तो आपके लिए ये कार्ड शफल करके रखे हैं, इसमें देखते हैं क्या कार्ड हैं आपके लिए। तो ये हैं आपके कार्ड।
तो यहाँ पे सबसे पहले तो आपकी एनर्जी पिकअप हो रही है कि आपको कोई बात लेकर चिंता सता रही है, है ना। अब ये देखो किसी चीज़ से रिलेटेड है, आपकी खासकर फैमिली से लग रहा है, फैमिली और लव लाइफ से रिलेटेड लग रहा है, जो आपके क्लोज वंस होते हैं ना, जो जैसे कि जिन पर आपने विश्वास किया हो या जिनसे आप बहुत प्यार करते हैं या जिनकी आपको बहुत चिंता रहती है, कंसर्न और केयर होता है, तो उनके बारे में आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। और इसके साथ साथ क्या है, यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि आपको ये लग रहा है कि आपकी जो रिलेशनशिप्स हैं उसमें से एक तरह से मैजिक चला गया है। पहले क्या था, पहले ये था ना कि एक इंसान भी कुछ सोचता था, बोलता था, तो वो बाकी के लोगों को भी समझ आ जाता था। मतलब ये बात थी कि पहले आप लोग और आपके जो भी पर्सन है या जिस भी लोगों के बारे में, कम्युनिटी या परिवार के बारे में आप सोच रहे हैं या रिश्तेदारों के बारे में सोच रहे हैं, तो एक तरीके से आप लोग बहुत ही ज़्यादा सेम फ्रिक्वेंसी पर थे, है ना, सेम लेवल की एनर्जी थी आपकी। तो क्या था, आप लोग बहुत अच्छी एक आप लोगों के परिवार में अंडरस्टैंडिंग रही है, वो क्लियरली दिख रही है। लेकिन अभी क्या है, क्योंकि ये मैजिक आप देख रहे हो कि ये कहाँ जा रहा है, कहीं ना कहीं आपको ऐसा डिस्कनेक्टेड सा फील होता है, ठीक है। उस मारे आप बहुत कंफ्यूज हो और आप इन सब चीज़ों से निकलना चाहते हो और आप इसका सल्यूशन देख रहे हो, है ना। लेकिन आपका ये कन्फ्यूजन क्या है, बढ़ता जा रहा है धीरे धीरे से। और हालांकि अब आपको ये समझ नहीं आ रहा है कि आप किस पर विश्वास करो, है ना, और कैसे चीज़ों को सही से लाइन में लेकर आओ। लाइन में लेकर आना मतलब कि आपको समझ नहीं आ रहा कैसे सब लोगों को एक ही लाइन में लाया जाए, वो भी एक ही पॉइंट पर लाया जाए जो कि सच का रास्ता है, लव का रास्ता है, है ना। यहाँ पे ऐसा लगता है कि आप ऐसे इंसान हैं जो बड़े ही सेंसिटिव टाइप के हैं। आपने हमेशा यही सोचा है कि जो परिवार है, जो लोग हैं आपके, वो मिलकर रहें और ऐसा रहे ना कि एक जैसे यूनिटी टाइप का आपने चाहा है हमेशा कि आप लोग का जो एक लाइफ में फोकस रहे, सबका एक रहे, किसी का मन ना भटके, जो कहते हैं ना एक मेंटल इक्विलिब्रियम चाहा है आपने हमेशा, ये सोचा है कि माइंडसेट में हमेशा सबका सेम माइंडसेट रहे, ऐसा ना हो कि किसी के मन में कुछ बात है, किसी के मन में कुछ बात है, है ना। तो आपने यही चाहा कि सबका फोकस एक तरफ रहे, और वो फोकस क्या था, वो था लव, रिस्पेक्ट, है ना, अच्छाई, गुड कर्म करना, एक दूसरे की हेल्प करना, सपोर्ट करना, एक दूसरे के साथ मिलकर चलना, आगे बढ़ना, है ना।
और इस सब के लिए आपने काफ़ी मेहनत भी करी है, आपने अपना पूरा ज़ोर शोर लगा दिया। लेकिन यहाँ पे क्या है, कुछ चीज़ें यहाँ पे आपको ऐसा लग रहा है कि आपके हाथ से छूट रही हैं और आप कितना भी कोशिश कर लें उसको बचाने की, उसको प्रोटेक्ट करने की, संभालने की, पर फिर भी वो चीज़ क्या है, ऐसा लग रहा है बिखर सी रही है। तो यहाँ पे जो महादेव हैं वो आपसे ये कहना चाहते हैं कि इसके पीछे भी डिवाइन का कनेक्शन है। हाँ, और यहाँ पे सबसे ज़्यादा इसमें लग रहा है कि आपके जो कुछ देखो चीज़ें कनेक्टेड हैं, जो स्टार्स हैं, आप ये समझो इस समय वो ये सब चीज़ें होना ज़रूरी है, ठीक है। ये जो भी डिफरेंसेस हो रहे हैं या आपको ऐसा लग रहा है कि यार ये तो आपने सोचा नहीं था फिर ये क्यों हो रहा है, तो पहली बात तो ये है कि महादेव ये कह रहे हैं आप भी बहुत ज़्यादा अटैच हो गए थे इन कामों में ये फैमिली मेम्बर्स से, है ना। तो महादेव पहली बात तो आपके लिए एक तरीके से इंडिपेंडेंट ग्रोथ चाहते हैं, यहाँ पे आपको ये समझना होगा, ठीक है, कि आप अपनी आइडेंटिटी इन लोगों से हटके देखो कि क्या है। सारी ज़िंदगी आप देखो, एक होता है लव पर, लेकिन क्या होता है ना, अति हर चीज़ की बुरी होती है। कहीं ऐसा तो नहीं कि वो कोडिपेंडेंसी बन गई और लव के नाम पे आप वो चीज़ों को ड्रैग कर रहे थे, ज़बरन आप उसको अपने साथ लेकर चलने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन असलियत में वो लव नहीं बंधन बनता जा रहा था, है ना। तो महादेव कह रहे हैं एक बार अपने जो कनेक्शन है उसको क्वेश्चन करो। और महादेव ने जो एक तरीके से ये पलट पलटी मार के आपको चीज़ें दिखा रहे हैं, वो इसलिए दिखा रहे हैं ताकि आप सच देखो कि सच क्या है। हो सकता है आपने हमेशा यही सोचा हो कि चीज़ें इस तरह से चलेंगी या हमेशा ही एक चीज़ ऐसे तालमेल बिठा के चल सकती है, लेकिन यहाँ पे महादेव हो सकता है आपको ये दिखाना चाहते हैं कि लोग अलग-अलग होते हैं, लोग बदल सकते हैं, लोगों का सोचने समझने का लेवल अलग होता है, लोगों की प्रायोरिटीज़ अलग होती है, लोगों का चरित्र, व्यक्तित्व, थॉट्स अलग-अलग होती हैं, है ना। लेकिन यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पे महादेव ये कह रहे हैं कि आपको सबके बारे में छोड़कर इसके पीछे का एक हायर मीनिंग समझो। हायर मीनिंग मतलब कि अगर भगवान ऐसा कुछ कर रहे हैं या जो एनर्जी इतनी ज़्यादा एकदम से आपको अलग-अलग लग रही है तो इसके पीछे का कोई रीज़न है, है ना। इसका मतलब ये है कि ये जो एनर्जी थी ये इतने सालों से नीचे दबी पड़ी थी, छुपी हुई थी कहीं ना कहीं, है ना, कि कि आप लोग अलग हो, लोग आज जाकर वो चीज़ आपको हाईलाइट होकर दिख रही है कि लोग डिफरेंट होते हैं, लोग नहीं हो सकता शायद जो आपसे एग्री करें या आपसे सहमति रखें। हो सकता है कि वो लोग और परिवार आपसे असहमत है और वो अपना रास्ता खुद चुनना चाहते हैं या उनके तरीके अलग हैं या वो नहीं समझना चाहते, हैं ना। तो महादेव आपसे ये कहना चाहते हैं इट्स ओके, आपको लाइफ का ये दूसरा पहलू भी देखने का, देखने की ज़रूरत है और अटैचमेंट छोड़ने की ज़रूरत है। हर बार आप ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि सामने वाला आपकी तरह ही सोचेगा या आपकी तरह ही अच्छाई चाहेगा, है ना, या मिलजुल कर ही उसका एक मेन मोटिव होगा, है ना। तो आपको ये समझना है कि दूसरा पहलू भी होता है लाइफ का, लोगों का माइंड दूसरा होता है, लोगों की चॉइसेस दूसरी हो सकती हैं और इसमें आपको कोई सम, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर अभी तक देखो कुछ चीज़ें ऐसी थी जो कि आपके समझ के बाहर थी, आपके नॉलेज के बाहर थी, आपके कॉन्शियसनेस के बाहर थी, है ना, आपको जिसके बारे में आपने सोचा भी नहीं था वो चीज़ अगर है तो इट्स ओके, रहने दो उस पर, उस चीज़ों का, उन बातों का खुद पर असर मत पड़ने दो, है ना। क्योंकि देखो यहाँ पे महादेव ये कह रहे हैं कि इस, ये जो एक आपको बाहर चीज़ें होती हुई दिख रही हैं, ये महादेव आपकी लाइफ में कर तो रहे हैं, पर इसका मतलब ये नहीं कि आप खुद को क्रिटिसाइज़ करने लगो या खुद को दोषी मानने लगो, है ना। ये नहीं करना है आपको। आपको क्या करना है इस समय, इस समय आपको फोकस रखना है और अपने काम पर फोकस रखिए, अपने माइंड को कोशिश करिए मेडिटेशन करें सबसे ज़्यादा, है ना। और जो भी आप काम करते हैं, जिस चीज़ से आपको खुशी मिलती है, है ना, जो अंदर से मतलब आपको अच्छा फील कराता है, वो काम करिए और इन लोगों की चिंता ना करें, क्योंकि महादेव कह रहे हैं ये लोग भी प्रोटेक्टेड हैं। और ज़रूरी नहीं कि जो शायद आपके साथ दस बीस साल से साथ में था या दस बीस साल से आप, आपको ऐसा लगता है कि वो आपको अंडरस्टैंड करता था, हम लोग तो सेम अंडरस्टैंडिंग पे थे, तो ज़रूरी नहीं कि आज वो आपके साथ सेम अंडरस्टैंडिंग पे रहे या आगे भी रहे, है ना। अगर ये आपके भाई बहन या सिबलिंग्स हैं, कज़न्स हैं, तो आपको ये समझना होगा कि लोगों का अंडरस्टैंडिंग अलग हो सकती है और फिर भी, फिर भी आप लोग की इंडिविजुअलिटी हो सकती है, फिर भी आप एक दूसरे से रिस्पेक्ट कर सकते हो, एक दूसरे से प्यार कर सकते हो, है ना। इसका मतलब ये नहीं है कि आप उस बात को स्ट्रेस में बदल दो या उस चीज़ को अपने ऊपर ब्लेम लेने लगो, है ना। तो बस यही आपको समझने की ज़रूरत है। बाकी आपको अपने आप को फ्री रखना है और अपनी इंडिविजुअलिटी पर फोकस करना है, ठीक है। क्योंकि देखो सिर्फ वही एक चीज़ है जो आप कंट्रोल कर सकते हो इस समय, ये रीडिंग आपको बोल रही है। अगर इस समय आपको कोई महादेव गाइडेंस देंगे कि आप क्या प्रायोरिटाइज करो, तो वो है आपकी खुद की ग्रोथ, आपकी खुद की इंडिविजुअलिटी, आपकी खुद की व्यक्तिगत डिसीजन, आपके खुद के व्यक्तिगत चॉइसेस, आपके खुद के व्यक्तिगत कर्म।
है ना। तो आप उस पर फोकस करिए और अपने मन पर कोई भी अगर दूसरों का बोझ है कि हाय मैंने ये क्या कर दिया, हाय मैंने ये क्यों बोल दिया, हाय अब क्या होगा, हाय अब ये क्या होगा, ये तो ये बोल रहा है, हाय ये तो ये बोल रही है, हाय ये तो ये कह रहा है, हाय ये तो ये सोच रहा है, कर रहा है ना। तो अगर इस टाइप के थॉट्स में आप कहीं भी उलझे हैं तो महादेव कह रहे हैं कि बिल्कुल भी ऐसा ना उलझें और कोशिश करिए कि आप अपनी लाइफ को सच्चाई से जिएं, बेहतरी से जिएं, अच्छा करें, सेल्फ लव करें, अपने आप को शांत रखिए। कोशिश करिए कि अपने आप को किसी भी कॉन्फ्लिक्ट में इन्वॉल्व ना करें, है ना। कोई भी ऐसा टेंशन स्ट्रेस नहीं लेना है, पीसफुल रहो, मन को शांत रखो और बस आगे बढ़ते रहो। लविंग एनर्जी में चलोगे, Positive Energy में चलोगे तो सब ठीक रहेगा, ठीक है। तो ये महादेव का आपके लिए संदेश है। बाकी अगर आप महादेव का हवन बुक करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। और भी हमारे अन्य हवन हैं मेंटल क्लैरिटी के लिए, Energy Healing के लिए, Positive Energy के लिए, तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं मिलूंगी आपको नेक्स्ट रीडिंग में।